विपक्ष के नेता को BJP के खिलाफ कोई मुद्दा ही नहीं मिल रहा है। विपक्ष के नेता BJP पर आरोप तो लगा देते हैं, लेकिन उसे वो साबित नहीं कर पाते हैं। Uddhav Thackeray के खास सांसद Sanjay Raut BJP पर आरोप तो लगा देते हैं, लेकिन कोर्ट में वो साबित नहीं कर पाते हैं। BJP के नेता पर झूठे आरोप लगाने के लिए Sanjay Raut को अभी हाल ही में कोर्ट से सजा हुई है, लेकिन फिर भी Sanjay Raut जो कर रहे हैं उससे कई सवाल उठ रहे हैं। सवाल उठ रहा है कि क्या Sanjay Raut कानूनी शिकंजे में फिर से तो नहीं फंसने वाले हैं, क्योंकि इस बार उन्होंने ED से पंगा ले लिया है। दर्शकों, समझने की जरूरत है कि जिस केंद्र सरकार की, जिस एजेंसी की तारीफ दुनिया भर की संस्थाएं कर रही है, उसी एजेंसी पर तोहमत लगाने का काम Sanjay Raut कर रहे हैं। दोस्तों, संस्थाएं इस देश का भरोसा है। सिर्फ राजनीतिक बयानबाजी से देश नहीं चलता है, देश चलता है संस्थाओं से। और जब तक संस्थाओं पर देश के लोगों को भरोसा नहीं होगा, तब तक देश में आंतरिक रूप से मजबूती नहीं मिलेगी। लेकिन देश में कुछ राजनीतिक दल ऐसे भी हैं जो सिर्फ निजी हितों को साधने के लिए संविधान और उनकी संस्थाओं पर लोगों की आस्था को कमजोर करने में लगे हुए हैं। वो देश के भीतर का माहौल ध्वस्त करने में लगे हुए हैं। देश के लोगों का समर्थन उन्हें मिल नहीं रहा है तो वो बेचैन हैं और कैसे भी करके BJP को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन उन्हें कोर्ट से झटका भी लग रहा है और जेल जाने तक की नौबत आ गई है। क्या है खबर, बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। दरअसल BJP के नेता पर झूठे आरोप लगाने की वजह से मानहानि के केस में Shivsena यूबीटी के सांसद Sanjay Raut को मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट ने 15 दिन की कैद और पच्चीस हजार रुपए जुर्माना की सजा सुनाई है। इस मामले में Sanjay Raut पर गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है। तो वहीं अब Sanjay Raut ने आरोप लगाया है कि ED के अधिकारी BJP के नेताओं के साथ मिलकर लोगों से भारी मात्रा में पैसे की वसूली कर रहे हैं। Sanjay Raut ने यह भी कहा है कि उनकी पार्टी जब सत्ता में आएगी तो इन अवैध गतिविधियों का पर्दाफाश किया जाएगा। पत्रकारों से बात करते हुए Sanjay Raut ने कहा है कि जीतू नवलानी नाम का एक व्यक्ति ED का एजेंट था, पैसे की वसूली करता था। हमारी महाविकास अघाड़ी सरकार ने उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की थी। बताया जाता है कि उसे ED और BJP के नेता Devendra Fadnavis से समर्थन हासिल था। उन्होंने आरोप लगाया है कि Devendra Fadnavis ने जब से राज्य के गृह मंत्री के रूप में पदभार संभाला है, तब से उन्होंने एमवीए सरकार द्वारा गठित एसआईटी की जांच को बंद कर दिया है। Sanjay Raut ने कुछ अन्य लोगों का नाम लेते हुए कहा है कि ED के एक अन्य पूर्व अधिकारी राजेश्वर सिंह भी हैं, जो वर्तमान में उत्तर प्रदेश में BJP के विधायक हैं। उन्होंने ये भी कहा कि रोमी भगत भी ED के साथ मिलकर काम कर रहा था और वसूली की गतिविधियों में शामिल था और वर्तमान में वो आर्थर रोड जेल में बंद है। उन्होंने कहा कि Devendra Fadnavis इन लोगों और उनके कृत्यों के बारे में जानते हैं, उन्हें इसे उजागर करना चाहिए। हम सत्ता में आने पर बदला लेंगे, किसी को भी नहीं छोड़ा जाएगा। ED BJP का वसूली एजेंट है।
Sanjay Raut ने चुनावी बॉन्ड योजना को लेकर कर्नाटक में केंद्रीय वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman के खिलाफ मामला दर्ज होने पर भी टिप्पणी की। Sanjay Raut ने कहा कि ये कार्रवाई स्थानीय अदालत के निर्देश पर की गई है। Sanjay Raut ने यह भी कहा है कि यह मामला इसलिए दर्ज नहीं किया गया है कि कर्नाटक में कांग्रेस की सरकार है। यह मामला उनके खिलाफ चुनावी बॉन्ड के जरिए उगाही के आरोपों के आधार पर दर्ज किया गया है। दर्शकों, समझने की जरूरत है कि Sanjay Raut ने एक बार फिर BJP पर आरोप तो लगाया है, लेकिन क्या इस बार वो अपने आरोप को साबित कर पाएंगे, ये बड़ा सवाल है, क्योंकि इस बार भी उन्होंने कोई सबूत नहीं दिया है। लेकिन अभी हाल ही में BJP नेता के खिलाफ इसी तरह के आरोप लगाने की वजह से उन्हें सजा हुई है। Sanjay Raut ने BJP नेता Kirit Somaiya की पत्नी मेधा सोमैया पर मुलुंड में शौचालय घोटाले में शामिल होने का आरोप लगाया था। इसके बाद Kirit Somaiya ने Sanjay Raut के इस आरोप का सबूत देने की चुनौती दी थी। हालांकि Sanjay Raut ने इस मामले में कोई सबूत नहीं दिया था, जिसके बाद मेधा सोमैया ने उन पर 100 करोड़ रुपए का मानहानि का मुकदमा दायर किया था, जिसके बाद कोर्ट से उन्हें सजा मिली और अब फिर से वो नए आरोप के साथ हाजिर हो गए हैं। ऐसे में कहीं इस बार BJP नेता के साथ ED भी न उन्हें कोर्ट तक ले जाए, क्योंकि इस बार उन्होंने ED पर भी सवाल उठाया है। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।